दुर्ग कृषि विज्ञान केंद्र अंजोरा में रंगीन फूलगोभी एवं ब्रोकली की खेती की जा रही है। राज्य शासन की योजनाओं के अंतर्गत नई नई तकनीकों का प्रयोग कर रंग बिरंगी गोभी का उत्पादन किया जा रहा है, जो कि पोषक तत्व से भरपूर भी है।
कृषि विज्ञान केंद्र अंजोरा में पोषण वाटिका में रंगीन फूलगोभी एवं ब्रोकली की खेती की जा रही है। किसानों के द्वारा राज्य शासन की योजनाओं के अंतर्गत नई नई तकनीकियों का प्रयोग कर रंग बिरंगी गोभी का उत्पादन किया जा रहा है। रंगीन पीली और गुलाबी रंग की जैववर्धित किस्म की फूलगोभी एवं ब्रोकली की खेती कर जिले के कृषकों के लिए नवाचार प्रस्तुत किया गया है, जो प्राकृतिक खेती से तैयार किया गया है। वहीं सामान्यतः सफेद रंग की फूलगोभी का उत्पादन किया जाता है। अब रंगीन फूलगोभी एवं ब्रोकली का उत्पादन किया जा रहा है, जो कि विटामिन से परिपूर्ण होता है। ये जिले की जलवायु के अनुकूल प्राप्त होती है। इसकी खेती के लिए 15 से 25 डिग्री तक का तापमान होना चाहिए। वहीं रंगीन फूलगोभी को सफेद गोभी की खेती की तरह ही रोपाई से पहले भूमि की जुताई एवं गोबर खाद का उपयोग किया जाता है। ये रंगीन गोभी आम गोभी की तुलना में दुगना और ब्रोकली से चार गुना दाम प्राप्त कर सकते हैं। इस संबंध में कृषि विज्ञान केंद्र अंजोरा की डॉक्टर निशा शर्मा ने अपनी प्रतिक्रिया दी।
कृषि विज्ञान केंद्र के अंदर जो पोषण वाटिका हमने तैयार की है, वो पोषण वाटिका उद्देश्य ही ऐसा है कि आप छोटी से छोटी जगह में भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्जी लगा के और ज़्यादा से ज़्यादा पूरे परिवार के न्यूट्रिशन को ले सकते हैं। तो इस हिसाब से हमने देखा कि इस सीज़न में जो हमारी ठंडी का सीज़न है, उसमें हम क्या लगा सकते हैं। तो हमने गोभी की वैरायटी को सेलेक्ट किया, क्योंकि सफ़ेद गोभी तो यहाँ के किसान लगाते ही हैं, आपने देखा भी है, और बीस रुपये रेट में वो निकल रही है अभी सीज़न में। हमने यहाँ पे लगाई है पीली गोभी और पर्पल कलर, कोई पीला पर्पल कह रहा है, बैगनी या कोई गुलाबी कह रहा है। तो ये कैरोटेनाइड वाली है, विटामिन ए से भरपूर है पीली वाली, और जो पर्पल गोभी है, पिंक कलर की गोभी है, एंथोसाइनिन जो नाम की जो कलर पिगमेंट्स होते हैं, उसके कारण हमने इसको नई वैरायटी नवाचार की ताकि किसानों के खेत में लगाया जा सके। ब्रोकली तो आपको कहीं-कहीं दुर्ग जिले में दिख जाएगा, लेकिन कलर गोभी नहीं है, इसको हमने कृषकों के लिए लगाई। आ, जैसे हमने देखा कि दुर्ग की जलवायु में और दुर्ग की मिट्टी में हम इसको किस तरीके से ले जा सकते हैं, तो हमने अपने प्रक्षेत्र पे लगा के देखा कि जैसे हमने गोभी लगाया है, सफ़ेद गोभी लगाते, हमने साथ में सफ़ेद गोभी भी लगाई है, साथ साथ सबकी सोइंग हमने एक साथ बुआई एक साथ की है, जो हमने पानी और उनको नेचुरल तरीके से हमने किया है, जीवामृत, घनामृत और गोबर खाद से इसको तैयार किया, वही चीज़ हमने सफ़ेद गोभी को भी दी है, वही हमने पीली गोभी को, ब्रोकली को और गुलाबी को, माने चारों की हमने खेती है वो एक साथ तैयार की है। सीजन, समय, टेम्परेचर का ध्यान रखना है इसमें।
है, क्योंकि ब्रोकली जो है लोग देखते हैं दूर से तो गोभी के जैसे ही दिखती है, वैरायटी है, लेकिन दिखने में गोभी जैसे स्वाद में इसमें अंतर पाया गया है। और ये स्वास्थ्य के दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस है, हमारे हेल्थ बेनिफिट्स के लिए बहुत अच्छा है। जैसे इसमें एंटीऑक्सीडेंट की प्रॉपर्टी है, जो गुण पाए जाते हैं, और ये क्षारीय प्रकृति का होता है ब्रोकली जो है। जैसे पेट में गैस्ट्रिस हो रही है, एसिडिटी बढ़ गई है, तो कुछ वो हम फूड लेने के लिए कहते हैं जो फूड अल्कलाइन हो, क्षारीय हो, एसिड को कम करे, तो ब्रोकली एक बहुत अच्छा है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट है, फ्लेवोनाइड्स हैं, फाइटोकेमिकल्स हैं, जो हृदय रोग के लिए, लीवर, फैटी लीवर के लिए, डायबिटीज़ को ये कंट्रोल करता है, और एंटी कैंसरस माने कैंसर के पेशेंट को भी ये ब्रोकली जो है डाइटिशियन जो है हॉस्पिटल में दिया जाता है।
ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की रिपोर्ट।